करीला धाम में नहीं लगेगा इस बार रंग पंचिमी का मेला देश भर से लाखों सुरत धालू पहुंसते थे करीला धाम अशोक नगार जिले में है माता जानकी का मंदेर परोह संक्रमन के चलते पिशासन ने लिया नेरनाए भक्व ओनलाइन ही कर सकेंगे माता के दर्शन पिशासन ने किये स्वक्षा के कड़े इंतजाम प्रस्तोताय एलन चोवे की एक खास रिपोर्ट जी हाँ अशोक नगार जिले में माता जानकी का पिशिद्ध मंदेर करीला धाम है जहां माता लबकुष के साथ यहां बिराजी है लोकमानिता एवं इस इस्थान के विशय में कई पिर्चलित कथा है प्रतेक वर्ष होली के उप्रांत रंग पंचिमी के दिन यहां भब बे मेले का आयोजन होता है जिसमें देश भर से लाकोश रधालू माता के दर्शन करने वा अपनी मनत पूरी करने के लिए यहां आते हैं लेकिन इस वर्ष सद्धालू को माता जानकी के दर्शन नहीं होंगे कुरोना संक्रमन के चलते जिलाप पिशासन ने स्रक्षा की द्रिष्टी से यह नेने लिया है मंदिर समीती ने एक प्रेस नोट जारी कर वताया कि संक्रमन के चलते इस वर्ष माता के दर्शन के बल ओनलाइन ही हो सकेंगे मां का पुजारी हूँ मेरा नाम रामबावू है और बहुत वर्षों से हकत पूजन पड़त चलते हैं हर साल मेला बाता है 35 लाथ पबलक हो जाती है 35 लाथ पबलक हो जाती है और इस वर्ष में करोना के कलीकान में में हम बंद रख लिया है और में हिस्ति ही पर रहता हूँ जिसकी मिन्नत पुली होती है वो मिन्नत पुली कर जाता है जो जूरे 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 जू जाता है और गुर्व अपने हर्स और लास के साथ में चला जाता है जब स्री राम चंद्वद्वार रावन के लिए धरास आई करके आए थी घर आए थी तो लक्षमिन ही के दोड़ा या जंगर में चुने लेए थी वो आकर कि ये बालिमिक जी का आस्रम रुकुपा तो बाल कर जाते हैं अपनी मिन्नत पूरी हो जाती है उसे इहां कर जाते हैं मैं बहुत कलिकामी दोसर रह रह रहा हूं का आई को बहुत पूरा एंपी का जिता भी फरसासन लग जाता है यहां को कर दो बहुत कर दो बहुत कर दो जाता है यहां को